नमस्कार, खबरें दिन भर देख रहे हैं आप और मैं आत्मजा आपके साथ। हम आपके लिए लेकर आए हैं देश और बिहार से जुड़ी 5 बड़ी खबरें। तो सबसे पहले नजरें हेडलाइंस पर। जेडीयू का बदला चुनावी चिन्ह, तीर के बदले गैस सिलेंडर को मिली जगह, पहले भी बदल चुका है चुनाव चिन्ह। झारखंड में 68 सीटों पर चुनाव लड़ेगी बीजेपी, 10 पर आजसू तो जेडीयू को मिली 2 सीटें। सीएम बनते ही नायब सिंह सैनी का बड़ा फैसला, अब फ्री में मिलेगा इलाज, एक्शन में मुख्यमंत्री। तेजस्वी का सीएम नीतीश से बड़ा सवाल, गरीबों वंचितों की ही गिरफ्तारी क्यों, अधिकारियों को क्यों नहीं किया सस्पेंड। बिहार में 23,801 शिक्षकों की नौकरी पर खतरा, सामने आई बड़ी गलती, शिक्षा विभाग ने कही बड़ी बात। अब खबरें विस्तार में। झारखंड विधानसभा चुनाव में जेडीयू का चुनाव चिन्ह बदल गया है, जहां पार्टी को अब गैस सिलेंडर छाप पर चुनाव में उतरना पड़ेगा। बता दें, भारत निर्वाचन आयोग ने झारखंड जेडीयू को यह चुनाव चिन्ह आवंटित किया है। भारत निर्वाचन आयोग ने लिए गए फैसले के बाद इस संबंध में पत्र जारी करके जेडीयू के राष्ट्रीय महासचिव को इस बात की जानकारी भी दे दी है। चुनाव चिन्ह झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 के लिए आवंटित किया गया था। इससे पहले झारखंड में जेडीयू का चुनाव चिन्ह ट्रैक्टर चलाता एक किसान था। बता दें कि आयोग के द्वारा लिए गए फैसले की जानकारी देते हुए प्रदेश जेडीयू महासचिव संतोष सोनी ने कहा कि गैस सिलेंडर चुनाव चिन्ह के आधार पर ही हम चुनावी मैदान में उतरेंगे। इसके लिए पार्टी की तरफ से तैयारियां की जा रही हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि इस फैसले से पार्टी को परेशानी जरूर हुई है, लेकिन इसे दूर करने में हम लोग जरूर सफल होंगे और मजबूती के साथ चुनावी मैदान में भी उतरेंगे। झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए एनडीए के बीच सीट शेयरिंग की घोषणा अब कर दी गई है। रांची के प्रदेश बीजेपी कार्यालय में शुक्रवार को बीजेपी और आजसू ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सीट शेयरिंग का ऐलान कर दिया है। झारखंड में एनडीए के अंदर बीजेपी 68, आजसू 10, जेडीयू 2 और लोजपा रामविलास पार्टी एक सीट पर चुनाव लड़ेगी। चुनाव के लिए बीजेपी ने अपने सहयोगी दलों के साथ सीटों का बंटवारा तय कर लिया है। बीजेपी के चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान और सह प्रभारी हेमंत बिश्व शर्मा ने रांची में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस बात की जानकारी दी है। झारखंड में 2 चरणों में विधानसभा चुनाव होंगे। 13 नवंबर को पहले चरण का मतदान होगा, तो वहीं 25 अक्टूबर तक उम्मीदवार नामांकन दाखिल कर सकते हैं। पर्चों की जांच 28 अक्टूबर को की जाएगी। उम्मीदवार 30 अक्टूबर तक अपना नामांकन वापस ले सकते हैं। झारखंड विधानसभा चुनाव में आपको बता दें कि 81 सीटें हैं, जिसमें से 44 सीटें अनारक्षित हैं। इसके अलावा 28 सीटें एसटी और 9 सीटें जो हैं वो एससी वर्ग के लिए आरक्षित हैं।
चुनाव आयोग के अनुसार राज्य में इस समय जो मतदाताओं की संख्या है वह करीब 2.6 करोड़ है। हरियाणा के सीएम नायब सिंह सैनी ने आज एक बड़ा ऐलान किया। उन्होंने कहा कि प्रदेश में किडनी के मरीजों का सरकारी अस्पतालों में इलाज फ्री में होगा। इस फाइल पर आज उन्होंने हस्ताक्षर कर दिया है। इस बात की जानकारी भी उन्होंने दी। साथ ही कहा कि यह तुरंत प्रभाव से लागू हो गया है। सीएम ने कहा कि ये मैंने सबसे पहले निर्णय लिया। हरियाणा सरकार किडनी डायलिसिस का खर्च वहन करेगी। इतना ही नहीं, सीएम सैनी ने कहा कि मैं हरियाणा की जनता को तीसरी बार जनादेश देने और पीएम मोदी की नीतियों को मंजूरी देने के लिए धन्यवाद देता हूं। हरियाणा की जनता ने विपक्ष के नैरेटिव को ध्वस्त कर दिया है। कांग्रेस ने किसानों को भड़काने की कोशिश करी थी, उन्होंने युवाओं में संदेह पैदा किया और हरियाणा के एथलीटों का इस्तेमाल किया, लेकिन एथलीट जो है हमारे देश का गौरव है और हरियाणा की जनता को बहुत बहुत धन्यवाद। बिहार में जहरीली शराब से मौतें हुई हैं, यह अब सरकार ने मान लिया है और जांच के आदेश भी दे दिए। लेकिन अब इस मामले को लेकर नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने सीएम nitish kumar से एक्स पर पोस्ट करके 12 सवाल पूछ डाले हैं। तेजस्वी ने पूछा है कि अगर प्रतिवर्ष इतनी ही बड़ी मात्रा में शराब बरामद हो रही है तो उसका दोषी कौन है? सरकारी गुलाबी फाइलों के अनुसार अवैध शराब से मरने वालों की संख्या 300 से अधिक है, लेकिन हकीकत इससे बिल्कुल विपरीत है। अब तक हजारों लोगों की अवैध शराब के कारण मौत नहीं बल्कि हत्या हुई है। इनका हत्यारा कौन और दोषी कौन? दोषियों पर कार्रवाई क्या हुई? इतना ही नहीं, तेजस्वी ने पूछा कि क्या अब तक और आज तक किसी बड़े पुलिस अधिकारी, पुलिस अधीक्षक पर कभी भी कोई कार्रवाई हुई? अगर पटना में शराब मिलती है तो उसका मतलब है कि 5-6 जिला पार कर यहां तक शराब पहुंची है, और तो फिर ये उन सभी 5-6 जिलों की पुलिस की नाकामी है या नहीं? जानकारों के मुताबिक शराब माफिया मुख्यमंत्री से रिटायर्ड अधिकारी के मार्फत सीमावर्ती जिलों के पुलिस अधीक्षकों के पदस्थापन में खुली बोली के अंतर्गत पोस्टिंग करवाता है। यानी कि किसी जिले में कौन अधिकारी जाएगा इसका चयन भी शराब माफिया ही करता है। क्या यह आरोप सही है या नहीं? तो ये तमाम सवाल जो है वो tejashwi yadav ने पूछे हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे सवाल जो है tejashwi yadav ने nitish kumar से पूछ डाले हैं। बिहार में 23,801 नियोजित शिक्षकों की नौकरियां खतरे में है। जी हां, 23,801 से अधिक प्रमाण पत्र संदिग्ध पाए गए हैं। ऐसे संदिग्ध प्रमाण पत्रों की दोबारा जांच कराई जाएगी। दोषी पाए जाने पर शिक्षकों पर कार्रवाई तो निश्चित है। इसके साथ ही बिहार में सक्षमता परीक्षा पास 1,87,818 नियोजित शिक्षकों में से 96 शिक्षकों की सर्टिफिकेट भी फर्जी होने की बातें सामने आई है। शिक्षा विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक यानी कि योगेंद्र सिंह की ओर से इस संबंध में रिपोर्ट भी जारी किया गया है।
जिसमें बताया गया है कि किसी कारण से काउंसलिंग के गैर हाजिर और वैध कारण वाले शिक्षकों को दोबारा काउंसलिंग का मौका दिया जाएगा। इसके लिए तारीख भी बता दी जाएगी। बता दें कि सक्षमता परीक्षा पास शिक्षकों की हुई काउंसलिंग के बाद माध्यमिक शिक्षा निदेशक की अध्यक्षता में बीते सोमवार यानी कि 14 अक्टूबर को एक बैठक हुई थी, जिसमें यह फैसला लिया गया है कि फर्जी सर्टिफिकेट वाले शिक्षकों पर बड़ी कार्रवाई की जाएगी। ऐसे में बिहार के शिक्षकों की जो नौकरी है वो खतरे में नजर आ रही है। तो आज के इस खास बुलेटिन में बस इतना ही। आगे की तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।